नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित जैन एक बार फिर आप लोगों के बीच में मौजूद हूं और आज अभी इस वक्त एल एल बी सिक्स सेमेस्टर के एग्जाम्स चल रहे हैं और स्टूडेंट्स को जनरली केस स्टडीज़ याद रखने में बड़ी समस्या जाती है। तो मैं आपको केस स्टडीज़ बहुत ही आसान शब्दों में समझाने वाला हूं ताकि आप एग्जाम के टाइम पे सिर्फ मेरे इस वीडियो को याद रख करके पूरी की पूरी केस स्टडी को एज it is लिख सकते हैं। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं हमारी पहली केस स्टडी जो कि थी managing director Hindustan Aeronautics Limited H A L Balanagar Hyderabad की। ये Defendant या प्रतिवादी, अपीलकर्ता या Appellant के रूप में थे और ये थी Vs Ajit Prasad Tarway जो कि उसी संस्था में मैनेजर के पद पर कार्यरत थे स्टोर और परचेज डिपार्टमेंट में, जो कि वादी या प्लेंटिफ, प्रत्यर्थी या Respondent के रूप में थे। हम आते हैं उसके नीचे, जब हम लिखते हैं तो हम नीचे लिखते हैं संदर्भ या रेफरेंस सबसे पहले। तो ये रेफरेंस लिया गया है A I R all India reporter 1976 और सेवेंटी, 1973 और 3 में 3 और ऐड कर देंगे, 1973 में 76 हो जाएगा। तो 1973 S C nineteen, seventy six, A I R 1973 और एस सी 76 से के रेफरेंस से ये केस लिया गया है। हम जल्दी से सब्जेक्ट की तरफ बढ़ते हैं। सब्जेक्ट क्या था? अब ये जो केस लिया गया है दोस्तों, ये केस लिया गया है section 115 CPC code of civil procedure के सेक्शन 115 के तहत। और हम सबसे पहले समझें कि ये होता क्या है। तो कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर 1908 का सेक्शन 16 ये बोलता है कि यदि कोई भी लोअर कोर्ट, कोई भी अपीलेट कोर्ट, कोई भी ट्रायल कोर्ट यदि कोई डिसीजन सुनाता है और ये डिसीजन यदि पूर्णतः सत्यता पर आधारित हो, उस कोर्ट ने अपनी शक्तियों का गलत इस्तेमाल ना करते हुए कोई डिसीजन लिया है, तो हायर कोर्ट को कोई अधिकार नहीं है कि वो उनके डिसीजन पर कोई हस्तक्षेप करे या उसे मॉडिफाई करे। और इसी पर पूरा का पूरा केस आधारित है और यही हमारा सब्जेक्ट था। अब हम जल्दी से वाद के तथ्य मतलब फैक्ट्स ऑफ the cases के बारे में बात करते हैं। दोस्तों फैक्ट्स बहुत ही सिंपल थे। हमने बताया दो पार्टी, पार्टीज थी। सबसे पहली पार्टी थी H A L Hindustan Aeronautics Limited के एम डी Managing Director, जो कि प्रतिवादी अपीलकर्तागण Defendant या Appellant के रूप में थे, और दूसरे थे Vs Ajit Prasad Tarway जो कि manager purchase and store department देखते थे, जो कि वादी, प्रत्यर्थी, प्लेंटिफ या Respondent के रूप में थे। अब बेसिकली इसका फैक्ट ये बोलता है कि कंपनी में काम कर रहे Ajit Prasad Tarway के अगेंस्ट में उसी कंपनी के एमडी Managing Director ने कुछ एलिगेशंस लगाए थे, कुछ चार्जेस लगाए हुए थे और उन चार्जेस के चलते उनके ऊपर इंक्वायरी बैठाई थी और उस इंक्वायरी के चलते उन्हें सस्पेंड कर दिया गया था। मैं फिर से बताता हूं कि मैनेजर Ajit Prasad Tarway पर उसी कंपनी के एमडी ने कुछ चार्जेस लगाए थे और उन चार्जेस के चलते उन्हें ना सिर्फ सस्पेंड कर दिया था बल्कि उनके अगेंस्ट में इंक्वायरी बैठाई गई थी। अब ऑब्वियसली बात है भाई, किसी के अगेंस्ट में इंक्वायरी बैठाई जाएगी तो वो अपना स्टेप तो लेगा ही लेगा। तो Ajit Prasad Tarway ने क्या किया कि अपने सस्पेंशन और इस इंक्वायरी के अगेंस्ट में ट्रायल कोर्ट पर एक सूट दायर किया। उन्होंने इस सूट में ये कहा कि ये जो उनके अगेंस्ट में इंक्वायरी बैठाई गई है और जो उनके अगेंस्ट में आ, उनको सस्पेंड किया गया है, ये क्योंकि वहाँ के एमडी मेरे प्रति दुर्भावना रखते थे, वो मुझसे चिढ़ते थे, इस वजह से उन्होंने मेरे अगेंस्ट में सब कुछ किया है, जबकि ये बिल्कुल भी निराधार है। मैं बेगुनाह हूँ, मैंने कोई गलती नहीं की, ये सब कुछ एकदम गलत चार्जेस मेरे पर लगाए गए हैं। ये चीज़ जब उन्होंने ट्रायल कोर्ट को बताई, परीक्षण न्यायालय को बताई, तो ट्रायल कोर्ट ने क्या किया, अरे यार ये तो सही बोल रहा होगा, एक काम करते हैं, उन्होंने तुरंत इंटरिम ऑर्डर जारी कर दिया और उनको बोला कि भैया ये तो इसके लिए बिल्कुल निर्दोष है, आप नहीं करो। लेकिन जब ट्रायल कोर्ट ने दोनों पार्टीज़ को सुना तो उन्हें एहसास हुआ कि नहीं यार ये पार्टी सही थी और उन्होंने अपने जो इंटरिम ऑर्डर्स थे उसको सस्पेंड कर दिया, उसको उन्होंने वापस ले लिया। अब जब उन्होंने अपने इंटरिम ऑर्डर वापस ले लिए और उन्होंने कहा कि भाई तुम सस्पेंड भी रहोगे और साथ ही साथ तुम्हारे ऊपर इंक्वायरी भी चलेगी, तो क्या हुआ, सामने वाले को बुरा लगा, उसने कहा यार ये तो मेरे अगेंस्ट में बात चली गई। तो उन्होंने क्या किया, अपीलेट कोर्ट पे अपनी याचिका दायर की। अपीलेट कोर्ट पे उन्होंने एक सूट फाइल किया। जब उन्होंने फर्स्ट अपीलेट कोर्ट पे सूट फाइल किया तो अपीलेट कोर्ट ने अगेन दोनों की बातों को सुना। जब उन्होंने दोनों की बातों को सुना तो वो इस डिसीजन पर पहुंची कि यार देखो बात तो सही है कि हो सकता है तुम्हारे ऊपर शायद ये सारे चार्जेस जो हैं वो गलत हों, तो उन्होंने कहा यार इंक्वायरी जो है उसको तो रोक दो, इंक्वायरी रोक दो, लेकिन तुम्हारा सस्पेंशन नहीं रुकेगा, तुम सस्पेंड ही रहोगे। जब उसने सुना तो अब सस्पेंशन, अब यहाँ दो चीज़ें हो गई। पहला तो कि उन्होंने सस्पेंशन रोक दिया, सॉरी उन्होंने सस्पेंशन एज इट इज़ रखा, उन्होंने इंक्वायरी रोक दी। अब जब इंक्वायरी रोक दी तो जो Managing Director थे एच एल के, उनको लगा यार ये तो मेरे अगेंस्ट में चला गया, पर उन्होंने कहा कि सस्पेंशन एज इट इज़ रहेगा, सस्पेंड तो तुम रहोगे, तो ये अजीत प्रसाद के अगेंस्ट में चला गया। इस तरीके से दोनों के दोनों नाखुश हो गए। तो दोनों ने क्या किया, अपनी अपील को हाई कोर्ट में लगाया। हाई कोर्ट ने जब इन दोनों की अपील को सुना तो उन्होंने इन दोनों की अपील को सुन करके अपना डिसीजन सुनाया। अब हाई कोर्ट ने क्या डिसीजन सुनाया, इस बात को ध्यान रखना। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हाई कोर्ट पे लगाए हुए रिवीजन पर है। ये बेसिकली किसी भी कोर्ट के लगाए हुए रिवीजन पर कोई बात की जाती है तभी हम सेक्शन 115 पर लाते हैं कि क्या ये रिवीजन वैलिड था। अब उच्च न्यायालय में अपीली न्यायालय द्वारा पारित किए गए निर्णयों से दोनों ही पक्ष असंतुष्ट थे, इसलिए दोनों ने आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय के समक्ष रिवीजन प्रस्तुत किया। उच्च न्यायालय ने वादी को की निगरानी याचिका को स्वीकार कर लिया तथा प्रतिवादी की रिवीजन याचिका को अस्वीकार कर दिया। उच्च न्यायालय ने निर्णय पारित करते हुए वादी के निलंबन आदेश का प्रवर्तन को साथ ही साथ वादी के विरुद्ध की जा रही जांच की कार्रवाई को स्थगित कर दिया। अब उन्होंने क्या किया, अपील कोर्ट ने डिसीजन दिया था कि उसका सस्पेंशन जो है वो एज इट इज़ रहेगा, लेकिन उसका जो इंक्वायरी है उसको रोक दी जाए। अब उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो प्रत्यर्थी, जो वादी, जो प्लेंटिफ, जो Respondent था उसकी याचिका को तो एक्सेप्ट कर लिया, लेकिन जो प्रतिवादी अपील करता, Defendant या Appellant था, HAL Managing Director, उनको अस्वीकार कर दिया और उन्होंने कहा कि उसकी नौकरी भी वापस कर दो और उसके अगेंस्ट में इंक्वायरी को भी रोक दो। जब ऐसा हुआ तो प्रतिवादी defendant managing director Hindustan Aeronautics Limited ने उच्च न्यायालय पे एक केस डाला और उन्होंने दो एप्लीकेशन लगाई इस पे, दो अपील्स लगाई और दोनों ही अपील सिविल अपील नंबर 840 और 841 के अंतर्गत लगाई गई। अब जब ये अपीलें लगाई गई तो Supreme Court ने पूरे केस को समझा और सुना और Supreme Court ने हाई कोर्ट को फटकार लगाई। अब उन्होंने क्या बोला कि भाई जब परीक्षण न्यायालय, ट्रायल कोर्ट, अपीलेट कोर्ट या किसी भी लोअर कोर्ट ने कोई डिसीजन दे दिया है, हो सकता है कि वो जो डिसीजन उन्होंने दिया वो सही हो या गलत हो, वो न्याय संगत हो या न्याय संगत ना भी हो, लेकिन इन सब के बावजूद हाई कोर्ट को कोई भी कोई भी राइट नहीं है कि वो उनके डिसीजन पर किसी भी तरीके का हस्तक्षेप करे। ऐसी उन्होंने एक रेफरेंस दिया कि इसके पहले पांडुरंगा धोनी वर्सेस मारुति हरि जाधव का जो केस था 1966 SCR 102 AIR 1966 SC 153 में, तो उस केस में भी ऐसी हुआ था और उस केस में भी उन्होंने अपने क्षेत्राधिकार का गलत इस्तेमाल नहीं किया था और उसके बाद सेक्शन 115 के तहत उन्होंने क्या किया, उसी डिसीजन को एक्सेप्ट किया जो डिसीजन पहले लोअर कोर्ट ने लिया था। तो सेम चीज़ को ध्यान में रखते हुए उच्च न्यायालय ने जो Defendant Appellant था उनकी याचिका को स्वीकार कर लिया और अपील स्वीकार की गई। तो ये पूरा केस था। हम एक बार रिपीट करते हैं शॉर्ट में। सबसे पहले तो सब्जेक्ट बताया, संदर्भ बताया AIR 1976 SC 76, 1973 SC 76। Subject हमने आपको बताया, हमने फैक्ट्स ऑफ द केस बताया, हमने ट्रायल कोर्ट बताया, हमने अपीलेट कोर्ट बताया। ट्रायल कोर्ट का क्या आदेश था? ट्रायल कोर्ट का आदेश था कि पहले तो उन्होंने बोला कि यार ये तो गलत हुआ है तुम्हारे साथ, और उन्होंने अपना इंटरिम ऑर्डर जारी कर दिया और उन्होंने बोला कि इंक्वायरी भी रोक दी जाए और सस्पेंशन को बहाल कर दिया जाए। लेकिन जब दोनों पार्टीज़ को सुना तो उन्होंने क्या डिसाइड किया कि नहीं यार ये तो सही था और हम अपना डिसीजन वापस लेते हैं, सस्पेंशन भी रहेगा और इंक्वायरी भी चलेगी। अपीलेट कोर्ट पे जब Ajit Prasad Tarway ने अपनी अपील लगाई तो उन्होंने क्या बोला कि नहीं एक काम करो, सस्पेंशन जो है उसको तो एज इट इज़ रहने दो लेकिन इंक्वायरी रोक दो तुम। अब दोनों ही इससे ना, नाखुश हो गए थे तो उन्होंने क्या किया, हाई कोर्ट पे लगाई। हाई कोर्ट में और बड़ी चीज़ कर दी, ये रिवीजन लगाया गया था हाई कोर्ट पे। जब हाई कोर्ट में रिवीजन लगाया गया तो हाई कोर्ट ने क्या किया, हाई कोर्ट ने कहा कि नहीं ये तो गलत किया तुमने, HAL Managing Director तुमको ऐसा नहीं करना चाहिए था, तुम इसका सस्पेंशन भी रोक दो, उसको सस्पेंड मत करो और साथ ही साथ उसके अगेंस्ट में इंक्वायरी को भी रोक दो।
फिर फाइनली उच्च न्यायालय पे गए, दो अपील लगाई। किसने लगाई थी? एच ए एल के Managing Director ने। एच एल के Managing Director ने दो अपील लगाई। दोनों अपीलों में उन्होंने बताया कि भैया ऐसा ऐसा हमारे साथ हुआ है। जब Supreme Court ने सुना तो उन्होंने बोला कि देखो तुम ऐसा नहीं कर सकते, तुम हाई कोर्ट हो, तुम्हें अधिकार नहीं है ऐसा करने का। यदि लोअर कोर्ट ने जो डिसीजन लिया है वो अपने क्षेत्राधिकार में रह करके लिया है और गलत नहीं लिया है तो वो गलत हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, न्याय संगत हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, लेकिन आपको अधिकार नहीं है कि आप उनके किसी डिसीजन पर हस्तक्षेप करें। दो केसेस का उन्होंने रेफरेंस दिया एंड फाइनली अपील कर्ता की अपील को स्वीकार कर लिया गया। अब विधि के प्रतिपादित सिद्धांत, principles of law laid down क्या बोलते हैं? यदि किसी अवर न्यायालय को कोई आदेश पारित करने का क्षेत्राधिकार है तो उच्च न्यायालय को उस आदेश में हस्तक्षेप करने का क्षेत्राधिकार नहीं है, जब तक कि यह सिद्ध ना हो जाए कि अवर न्यायालय ने अपने क्षेत्राधिकार के प्रयोग करने में अवैधता या सारभूत अनियमितता की है। Principles of law laid down English में मैं एक बार आप लोगों को बताना चाहूंगा कि क्या बोलते हैं कि The High Court could not evoke its jurisdiction under Section 115 of the Code of Civil Procedure unless the first appellate court had exercised its jurisdiction illegally or with material irregularity. तो ये था हमारा आज का केस। हम अगले case MP Srivastava versus Mrs Veena AIR 1967 Supreme Court 1193 के तहत मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।